नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। चौदह जनवरी सन 1761 का पानीपत का तृतीय युद्ध भारत के इतिहास के लिए एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण हार था। वो कैसे, इस चीज को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस युद्ध में दो बड़े-बड़े ताकतवर योद्धा लड़ते हैं, दो बड़े-बड़े ताकतवर साम्राज्य के बीच का यह युद्ध था और उसके बाद जिसने इस युद्ध में भाग ही नहीं लिया उसको सबसे ज्यादा फायदा पहुँच जाता है, मतलब कि अंग्रेजों को सबसे ज्यादा फायदा पहुँच जाता है। एक तरफ अफगान और अफगानों की सहायता के लिए मुगल, दूसरी तरफ सिर्फ और सिर्फ मराठा साम्राज्य, जिनमें सिंधिया और होलकर जैसे लोग भी शामिल थे। लेकिन इस युद्ध को थोड़ा समझने से पहले यह समझना होगा कि इस युद्ध में हिस्सेदारी किसकी कितनी थी। एक तरफ दुर्रानी फौज में बयालीस हजार घुड़सवार, बत्तीस हजार पैदल सैनिक, दो हजार बंदूकबाज, यानी कुल छिहत्तर हजार की संख्या में सैनिक उपस्थित थे। दूसरी तरफ मराठाओं में पचपन हजार घुड़सवार, नौ हजार गार्दी के तोपंची, जो कि तोप सहायक होते हैं और तोप चलाने का कार्य करते थे। लेकिन जो सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था वो था दो लाख गैर योद्धाओं को लेकर जाना, यानी दो लाख ऐसे लोगों को लेकर जाना जो युद्ध की किसी भी तरह के प्रशिक्षण को लिए बिना वहां पे गए थे। उनका कार्य सिर्फ टेंटों को लेकर दूसरे जगह पर रखना था या फिर खाने बन, खाने बनाने का काम था। जैसे ही ये लोग पानीपत के मैदान में पहुंचते हैं तो अहमद शाह अब्दाली पहले से ऊंचाई पर खुद के कैंप को स्थापित करके रखा था और इन्हें नीचे, उनसे कंपैरेटिवली नीचे का जगह मिलता है, मतलब उनकी ऊंचाई ज्यादा और इनकी कम। दूसरी कि जैसे ये वहां पहुंचते हैं तो मुगलों ने इनके आने जाने के रास्तों को बंद कर दिया था। जैसे इनके रास्ते बंद हो जाते हैं, इनको रसद मिलना बंद हो जाता है। अब इतनी बड़ी संख्या में ये वहां मौजूद थे कि इनको धीरे-धीरे खाने की किल्लत होने लगती है। दूसरी, वो जनवरी का महीना था, भयंकर ठंड के बीच बारिश होना ये बहुत ही ज्यादा उस समय के लिए बहुत ही ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण सिचुएशन को खड़ा कर देता है। इसके बाद भूख से पहले घोड़े मरते हैं और उसके बाद घोड़ों की मरने के बाद जो बदबू फैलती है, जो गंदगी फैलती है, उससे खुद इनके लोग मरने शुरू हो जाते हैं। अंततः ऐसा कंडीशन तैयार हो जाता है कि इन्हें लगने लगता है कहीं ऐसा ना हो जाए कि अगर कुछ महीने तक हमने यहाँ पे इंतजार कर लिया तो हम बिना युद्ध के ही मर जाएंगे। तब जाकर मराठा जो सेनापति थे सदाशिव भाऊ, विश्वास राव, हालांकि विश्वास राव उसमें बहुत ही अल्प आयु के थे, उन्हें बस औपचारिक रूप पर ही ऐसे ही ऑफिशियली बनाकर भेजा गया था, लेकिन मुख्य रूप से सदाशिव भाऊ ही इसमें मराठा साम्राज्य के सेनापति थे। साथ ही साथ होलकर, गार्दी और सिंधिया भी इसमें शामिल थे।
कहते हैं कि इस युद्ध के शुरू होने से पहले ही अफगानों ने इस युद्ध को आधा जीत लिया था, क्योंकि जो कीचड़ उसमें होती है उससे तोपों का चलना दूभर हो जाता है। साथ ही साथ बीमारी से लड़ते लड़ते मराठा परेशान हो गए थे, गंदगी से लड़ते लड़ते वो परेशान हो गए थे। और ऐसे में जब युद्ध शुरू होता है तो अफगानों के उस चौंसठ हजार सैनिक की टुकड़ी में से मात्र बीस हजार लोग मरते हैं, जबकि मराठों के कुल चौंसठ हजार सैनिकों में से अफगानों के छिहत्तर हजार थे, जबकि मराठों के कुल चौंसठ हजार सैनिक टुकड़ियों में से लगभग चौंसठ हजार के चौंसठ हजार सैनिक मर जाते हैं। मतलब आंकड़े बतलाते हैं कि पचास हजार की मृत्यु युद्ध भूमि में ही हो जाती है। अन्य जो भी थे वो मिसिंग थे, वो गायब हो गए थे, उनकी कोई पुष्टि ही नहीं मिलती है और युद्ध इस तरह से समाप्त हो जाता है। लेकिन असल किस्सा तो युद्ध के बाद होना था। वो दो लाख लोग जो वो अतिरिक्त लेकर गए थे, उनकी काट मार वहीं पर शुरू हो जाती है। कहते हैं कि उस पानीपत के मैदान में पचास हजार ऐसे लोगों को मारा गया था जो युद्ध में हिस्सा ही नहीं लिए थे। साथ ही साथ बाईस हजार महिलाओं को कैद कर दुर्रानी फौज अपने साथ ले जाने का कार्य करती है और उन्हें ले जाकर बेच देते हैं वो स्लेव मार्केट में, यानी गुलाम बाजार में उन्हें बेच दिया जाता है। इस तरह से हालाँकि दुर्रानी फौज को इतना ज़्यादा इसमें क्षति झेलना पड़ा था कि उसके बाद वो भी फिर वापस भारत में आगे नहीं बढ़ते हैं, वो भी वहाँ से वापसी कर लेते हैं और भारत दोबारा वो कदम भी नहीं रखते हैं। लेकिन इसमें जिसने प्रवेश ही नहीं किया था अंग्रेज, उन्हें वहाँ पर व्यापारिक से उनका दृष्टिकोण बिल्कुल शासनात्मक दृष्टिकोण हो जाता है और बाद में उन्होंने मराठों से फिर से युद्ध किया और मराठों की जो बची खुची शक्ति थी उसको तोड़ने का काम किया था। तो 14 जनवरी सन 1761 का ये पानीपत का युद्ध जो प्रारंभ होता है वो भारतीय इतिहास के लिए बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यशाली रहा था। उम्मीद है आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आया होगा। आप यदि अभी तक चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो ज़रूर subscribe कर लें। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।